तो दोस्तो बात कर लेते हैं SRAF Limited के stock के बारे में जान लेते हैं आगे इसमें कौन से level और कौन से targets आपको देखने के लिए मिल सकते हैं दोस्तो ये stock reversal लगाते हुए नजर हमें आ रहा है इसमें reversal के संकेत आ चुके हैं तो आप इसमें देख सकते हैं chart को 2000 रुपे के नीचे ये stock नहीं निकल रहा है और इसी तरह से 2700 रुपे के उपर को break नहीं कर रहा है जिस समय ये 2700 से 2800 के level को break करके उपर निकलेगा तभी इसमें आपमें और ज़ादा उपर के targets देखने के लिए मिल सकते हैं तो दोस्तो इस समय ये बहुत ही अच्छी buying opportunity दे रहा है 2300 रुपे के आपस पास trade कर रहा है जिस समय मैं ये video record कर रहे हूं इस stock को buy करके अपने portfolio का हिस्सा बनाएए दोस्तो आप इसमें additional add कर सकते हैं अगर stock 2200 के level पर आता है या फिर 2100 तक आता है या फिर 2000 तक आता है तीन level है आपके लिए additional add के लिए और इसमें आपके जो targets रहने वाले हैं वो रहेंगे 2700 से 2800 रुपे तक के तो दोस्तो दूसरे stock को discuss कर लेते हैं तो दोस्तो दूसरा stock है कोरा मंडल stock दोस्तो यह stock भी reversal के बहुत अच्छे संकेत दे रहा है यहां पर आप इस stock को एक बार देख सकते हैं दो दिन से continuous up move लगते हुए नजर आ रहे हैं इस stock में और उपर के क्या levels हमें देखने के लिए मिल सकते हैं आप देख सकते हो अगर यह stock 1800 को break करके उपर की तरफ निकलता है तो फिर यह stock 1850 तक के लिए ready हो जाएगा दोस्तो कम समय में ज़्यादा पैसा बनाना चाते हैं तो इस stock को इस level पर buy कर सकते हैं 1850 तक के target के लिए जानती हूँ इस stock में आपको बहुत छोटा target दे रही हूँ लेकिन यह stock reversal नहीं ले रहा है नीचे से यह stock आपको सिर्फ breakout देने की तयारी कर रहा है यह level उसी के लिए है अगर कोई risky trader है risky play करना चाते हैं तो वो ही लोग इस संद आये हैं जानकारी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक किये भी ना बिल्कुल भी मत जाएगा और वीडियो को दबाकर शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे चैनल के साथ जूर पाएं इसी तरह से valuable stocks के बारे में डेली बैसिस पर जानना चाते हो कम समय में ज्यादा पैसा कमाना चाते हो तो चैनल को तुरंत कर लीजेगा सब्सक्राइब थैंक्स फॉर वाचिंग